दोस्तो बात तो बहुत साफ है कि बॉलिवूड के अंदर अगर किसी ने कुछ हटके, कुछ फटके और कुछ माइंड ब्लोइंग किया है तो वो सिर्फ और सिर्फ आउटसाइडर लोकों नहीं किया है जैसे कि शारुक खान और वैसे ही एक आउटसाइडर जिन्होंने अपन के साथ फूल ओन एक्शन एक्शन और एक्शन पैक मुवी होने वाली है दोस्तो हलाकि इस मुवी का बजट पचास करोड है मगर फिर भी ये मुवी आपको बहुत ज्यादा लार्ज स्केल पे बहुत ज्यादा रिच दिखाई देगी दोस्तो हाँ वो बात सही है कि पॉलिश हो सके और और अच्छी अच्छी मुवी करके हमारे समने पेश कर सके यहाँ पर क्रैक मुवी का ट्रेलर आ चुका है दोस्तो और ट्रेलर दो मिनेट 22 सेकंड का है और भाई साब क्या ट्रेलर काटा है इसकी एडिटिंग हो इसका बीजियम हो इसके एक्शन सीक्व उपर से इसमें जो फनी फनी डायलोग हमें सुने ही दे रहे Solar 1C, Simba, Singam उसका डायलोग हो या फिर High Gurmy वाला डायलोग हो या तुम्हारी ऑकात के बाहर वाला डायलोग हो सारे डायलोग इस ट्रेलर के अंदर बहुत मज़ा देते हैं दोस्तो उपर से नोरा फते ही इस ट्रेलर को और ज़्यादा गरम कर देती है और भाई साब क्या action sequence दिखा इसके अंदर मुझे तो भाई ये ट्रेलर बहुत अच्छा लगा और सबसे अच्छी बात ये है कि इसका जो विलन है वो है अरजुन रामपाल वो बहुत ही बढ़ी अक्टर है दोस्तो तो एक तरफ विद्धु जामवाल और दूसरी तरफ अरजुन रामपाल इन दोनों के बीच में जो फेस ओफ होगा वो देखने में बहुत मजाएगा दोस्तो ये मुवी रिलीज होगी 23rd Feb को और इसका डेरेक और इन डेरेक कॉंपिटिशन होगा आर्टीकल 370 मुवी के साथ अभी कौन जीतेगा कौन हरेगा मुझे नहीं पता मगर क्रेक मुवी एक्शन लवर को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी उपर से इस मुवी के अंदर विद्धूज जामवाले जो टपोरी एक्शन पकड़ी है न वो मुझे थोड़ी फ़नी लगी तो दोस्तो सीधी बात नो बकवास मुझे तो क्रेक का एक्शन पक्ड ट्रेलर बहुत अच्छा लगा अगर आपने ये ट्रेलर देखा तो आपको कैसा लगा आप इसके बारे में कॉमेट में जरूर बताइएगा दोस्तो और अगर वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक से और सब्सक्रेब जरूर कीजेगा थैंक्स पर वाचिंग